दीक जिली से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं गाउं उकलीरा में दो पक्षों में हुआ जगड़ा जगड़ी के दोरान फाइरिंग फाइरिंग में एक ब्यक्ती को लगा गन शोट घायल उदे चनकूची के साले में कराया भरती प्रात्मिंग जाज की बाद भरतपुर किया रहफर जगड़ी की सूशना पर गाउं उकलीरा पहुची पुलिस एसाई नौबत सिंग ने दी जानकारी अब इस खबर पर और अधिक जानकारी देनी के लिए पंकज हमारे साथ पोन लाइन पर जड़ चुके हैं पंगज क्या कुश पूँरा मामला है लोग बताएं क्या कुश पूरा मामला है मैम ये रात की गठना थी ओदै अपने घरमें था कुछ लोग आय और उसके घरमें आती उसके साथ अता बाई की थी चे क scand an और उसमें फाइरिंग भी कि थी लेकिन फाइरिंग में ना तो उसकी कोई लडाई थी पुरानी रंजीस बताई जा रही थी उसको बीग उस्पिटल लाया गया था तो नौबज सिंग जी ने बताया कि फाइरिंग हुई है उसमें जानकरी है एकसरा होने के बाद ही बता चकते हैं कि राउंड है या चल्रे लगे थे नाई पुरानी रंजीस की बताई गई थी ऐसी कोई ताजा लडाई नहीं थी उनकी चके पुलिस के और शीर ठायसे पर क्या कुश्कारीवाही की गई है रात को दब इस पे पुलिस के तो रात को पुलिस करने के बाद में जई स्वाने वाहा पर ऑन को ही मिला नहीं हुआ पंगज फिलाल क्या से थी बनी हुई है तो देखा आपने कि किस तरीके से दो पक्षों में जगड़ा हुआ और जगड़े के दौरान फाइरिंग हुई और फाइरिंग में एक युवक को गन शॉट लग बहुत-बहुत धनेवाद अप